इस लैप्टॉप में हम हार्ड ड्राइव चेंज करेंगे सबसे पहले बैटरी का लॉग साइट पे फ्लिक कीजिए और ये बैटरी बाहर को निकल आई अब एक स्कुरू ओपन कीजिए और ये कवर निकल जाएगा इसके नीचे रैम और वाइफ़ाई कार लगा होता है देखिए ये साइडो में सिर्फ प्लास्टिक के लॉक से ही लगा होता है अब ये चार्ज स्कुरू ओपन करके आप हार्ड ड्राइव की केसी निकाल सकते है जिसके अंदर हार्ड ड्राइव टाइट की होती है बेस्ट है आप मैगनेट वाला स्कुरू ड्राइवर यूज कर ले ना जिससे स्कुरू गिरेगा और उस मिस्टिक भी कर सकते है अभी आप इसकी केबल को खीच लीजिए उपर की तरफ अब केसिंग में 4 स्कुरू लगे हुए जिससे हार्ड ड्राइव टाइट की हुई है मैंस होल्ड की हुई है आप वो 4 स्कुरू निकाल लीजिए और आपकी हार्ड ड्राइव केसिंग से बाहर निकल जाएगी यह देखिए अब आप केबल निकाल लीजिए आगे से यह साटा हाट ड्राइव है अब आप नहीं हाट डिस्क इसमें इंस्टाल कर सकते हैं यह WD की 1TB हाट डिस्क है सेम वैसे ही केबल लगाना है और इसे अब आपने केसिंग में डालना यह कभी भी opposite sidements उल्टे ही हाट ड्राइव केसिंग में लगाओके कभी भी नहीं लगेगी यह जैसे सीधी है उसी शेप में ही लगेगी अब इसमें 4 स्कूरूस लगा लिजिए आपकी केसिंग होल्ड कर लेगी हाट ड्रेव को केसिंग लगाने का में मकसद यह होता है कि आपकी हाट ड्रेव लैप टॉप के अंदर हिले ना अगर हिलेगी तो वह खड़ाब जल्दी होगी केसिंग इसे फिट कड़के रखता है अब यह आप वैसे ही से इंसर्ट कर लीजिए जैसे निकाला था अब केबल को वहां लगा के थोड़ा सा प्रेशर डालना है बस वह लॉक हो जाएगी केबल सेम जैसे है वैसे ही लगेगी बस एकदम सेम टू सेम स्पेस में रखके आपने लगाना है कहीं टेरा में रखी है तो उसका नीचे का लॉक टूच जाता है अब आप चार स्कुरू लगा सकते हैं और आप ही केसिंग टाइट हो जाएगी अब इसका कवर लगा लेजिए इसमें बाकी सभी तरफ लॉक लगे होते हैं सबसे पहले नीचे की साइड को प्रेस लिए फिर साइड से लॉक लगा के उपर स्कुरू टाइट कर लेजिए सेम इसी में इस कवर में भी सेम यही प्रोसेस है पहले नीचे से करना है फिर साइड हो में जो लॉक लगे हुए हैं वो साइड हो को कैज कर लेंगे फिर आपने स्कुरू लगा देना है अब इसमें बैटरी के नीचे भी चार लॉक लगे हुए सबसे पहले नीचे के पार्ट को अंदर करना है फिर उपर से जस्ट प्रेस करनी है अपने बैटरी और इसका लॉक लग जाएगा यह देखिए बस तैंक यू सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को बेल आइकन को प्रेस कीजिए लाइक और अज़िए